पूर्व मंत्री राजकुमार बडोले ने धान उपार्जन केंद्र में अफरा तफरी और किसानों की समस्याओं को देखते हुए 7 जून को सौंदर स्थित सहकारी धान मिल केंद्र का दौरा कर निरीक्षण किया। इस दौरान पता चला कि 4 जून से केंद्र शुरू हो गया है। इस दौरान देखा गया कि किसी भी किसान को रसीद नहीं दी गई। केंद्र सरकार द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार जहां 40 किलो धान की गिनती की जा रही थी, वहीं इकतालीस दशमलव पाँच किलो धान की गिनती की जा रही थी। इस बारे में पूछे जाने पर कर्मचारी ने संगठन के अध्यक्ष के आदेश से सहमति जताई। यह भी देखा गया कि किसानों के अभद्र व्यवहार और समय पर ऑनलाइन नहीं होने के कारण धान खुले में पड़ा था, जबकि ढुलाई की दर साथ ही पूर्व मंत्री बडोले के पास शिकायत दर्ज कराई गई थी कि व्यापारी किसानों को परेशान कर धान को प्राथमिकता दे रहे हैं। इस पर बडोले ने कहा कि जिले में केंद्रों पर जारी अफरा तफरी को रोककर किसानों की लूट नहीं होगी। इसके लिए विपणन अधिकारी ध्यान दे, अन्यथा वह सड़कों पर उतरेंगे और किसानों के साथ आंदोलन करेंगे, उन्होंने चेतावनी दी। पूर्व मंत्री राजकुमार बडोले के साथ PNS speaker Sangeeta Khobragade, deputy speaker Shailendra Kapgate, JDP सदस्य भूमेश्वर पाटले, कविता रंगारी, निशा टोडासे, पीएनएस सदस्य चेतन वड़गे, पूर्व स्पीकर अशोक लांजे, गिरधारी हट्टीमारे, राजेश कथाने, लक्ष्मीकांत धांगे, पृथ्वीराज भेंदरकर और अन्य किसान मौजूद थे। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।